फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे डिज़ाइनर blouse. इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट बोट नेक पर और थर्टी फोर साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली है हमने अस्सी सेंटीमीटर और मेन Fabric भी हमने यहाँ पर अस्सी सेंटीमीटर लिया है। Net Fabric लिया है, इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। Blouse की टोटल लेंथ है फोर्टीन इंच, वन इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए, फिफ्टीन इंच लिया है। शोल्डर लेना है सेवन इंच, शोल्डर का हाफ लेना है। आर्मोल लेंगे हम यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, थर्टी फोर का फोर्थ पार्ट होगा एट पॉइंट फाइव इंच और टू इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। वेस्ट है हमारी ट्वेंटी एट, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे सेवन इंच, टू इंच लेंगे मार्जिन के लिए, वन इंच लेंगे टक्स के लिए। यहाँ से हम लाइन को ड्रॉ करेंगे। वन इंच से आर्मोल की साइड गोलाई देनी है। बैक पार्ट की मार्किंग कर ली, फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। आर्मोल लेना है सिक्स पॉइंट फाइव इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है eight point five inch, front part है तो टू पॉइंट फाइव इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ लेनी है फिफ्टीन इंच। लाइन ड्रॉ करेंगे। साइड से भी लाइन को ड्रॉ करना है। नीचे के साइड से वन इंच, नीचे के साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेना है टक्स के लिए। वन इंच से आर्मोल की साइड गोलाई देनी है। कट कर लिया हमने इसे। ये हमारा बैक पार्ट है, ये हमारा फ्रंट पार्ट है। तो फ्रंट पार्ट पर हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से हमें थ्री पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करनी है। टक्स पॉइंट लेंगे हम टेन इंच पर। ये देखिए इस तरीके से टेन इंच पर मार्किंग की, प्रिंसेस कट का शेप देना है। अब एक साइड से हमें हाफ इंच पर मार्किंग करनी है और दूसरे साइड से हमें वन इंच पर मार्किंग करनी है। लेंथ में हम इसे टू इंच लेंगे। शेप दे देना है इस तरीके से। कट करेंगे।
Net Fabric पर इसे कट करना है। तो हमने कट कर लिया है। तो देखिए यहाँ पर हम फ्रिल लगाएंगे, उसके लिए मैंने यहाँ पर ये फाइव इंच की फ्रिल निकाल ली है। जो डिज़ाइन दी हुई थी वो साइड से नेक की कटिंग करेंगे। नेक की जो लेंथ है वो हम सेवन इंच ले रहे हैं। यहाँ से हमें फोर पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करते हुए दोनों मार्किंग को मिलाना है और शेप देना है। कट करेंगे। नेक हमारा कट गया है और अब हम stitching करेंगे। तो देखिए जो मेन Fabric है उसे रॉन्ग साइड पर रखना है। उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हमें इसे चारों साइड से स्टिच करना है। साइड का जो एक्स्ट्रा Fabric है उसे हमने कट कर लिया है। दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच कर लिया है। क्रॉस में पट्टी कट की है नेक पर लगाने के लिए। इस तरीके से हमें यहाँ पर लगा लेना है सिंगल ही। पूरी नेक पर कट लगाना है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करना है। पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। तो देखिए नेक को हमने स्टिच कर लिया है। ये देखिए इसके ऊपर Net Fabric को रखकर साइड से इसे स्टिच करना है। तो रफ स्टिच करेंगे साइड से हम। तो देखिए हमने इसको स्टिच कर लिया। नेक की विड्थ हम फोर इंच ले रहे हैं। नेक की लेंथ हम यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव इंच इस तरीके से शेप देना है। तो राउंड शेप ही दिया है मैंने यहाँ पर। सेंटर से हम इसे कट करेंगे आई हुक की पट्टी लगाने के लिए। यहाँ पर हम हुक की पट्टी लगाएंगे। तो देखिए जो हमारी लाइनिंग यहाँ पर लगी है वहीं तक हमें इसे लगाना है। पट्टी को ऊपर की साइड से फोल्ड करते हुए हम लगाएंगे इसे। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। देखिए अब यहाँ से भी हमें फोल्ड कर लेना है। हुक की पट्टी लग गई है, अब हम आई की पट्टी लगाएंगे। तो इसकी जो विड्थ है वो हमने टू पॉइंट फाइव इंच ली है और इसे भी हमें लाइनिंग तक ही लगाना है। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच करना है।
साइड से एक स्टिच और करेंगे। देखिए जो ऊपर के नेट है उसे हमें साइड से फोल्ड कर लेना है और एक स्टिच और करना है। दो दो पट्टी लगा लिए, बराबर करके देख लेना है बराबर है या नहीं। अगर नहीं है तो आप उसे कट कर सकते हैं नीचे के साइड से। अब यहाँ पर हमने क्रॉस में पट्टी कट की है Net Fabric की नेक पर लगाने के लिए, तो हमें यहाँ पे लगा लेना है उसे। पूरी नेक पर कट लगाना है और इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करना है। दूसरे साइड भी इसी तरीके से नेक को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से फ्रंट पार्ट यहाँ पर हमने नेक को कंप्लीट कर लिया। जो प्रिंसेस कट के पार्ट है वो हम स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट को स्टिच कर लिया प्रिंसेस कट को। नीचे के साइड पट्टी लगाएंगे। पट्टी की विड्थ हमने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करना है। देखिए तो पट्टी लगा ली है। हाफ इंच हमें आर्मोल के साइड से कट कर लेना है, जो कि हम प्रिंसेस कट में बाद में ही कट करते हैं। यहाँ पर हमें नेक की बीट लेनी है 5.5 इंच। लेंथ ले रही हूँ मैं यहाँ पे 12 इंच। राउंड शेप देना है। इसे कट करेंगे। तो मैंने देखिए हाफ इंच अंदर से ही इसे कट किया है, बाहर से कट नहीं करना है वरना ये ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। और अगर आप इसे छोटा रखना चाहते हैं तो आप छोटा भी कर सकते हैं इसे। क्रॉस में पट्टी कट की है नेक पर लगाने के लिए, तो लगा लेना है हमें इस तरीके से। पूरे ही नेक पर कट लगाना है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। यहाँ पर देखिए कट लगा लेना है जहाँ पर गोलाई है वहाँ पे, ताकि अच्छे से फोल्ड हो जाए फिनिशिंग के साथ। इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे।
अब देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया है। अब जो इसके ऊपर वाला नेट है वो हम यहाँ पे स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरीके से रखना है हमें। राइट साइड पर हमने इसको रखा है। साइड से हम इसे स्टिच कर लिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया है साइड का। इस तरीके से फोल्ड करना है। नेक को कट करेंगे। नेक की जो विड्थ है वो हम यहाँ पे फोर इंच लेंगे, क्योंकि फ्रंट में भी हमने फोर इंच ही ली थी। यहाँ से टू पॉइंट फाइव इंच लेना है, राउंड शेप देना है। नेक की लेंथ इलेवन इंच लेते हुए हमें यहाँ पर लीफ शेप देना है और कट करना है। तो देखिए इसे हमने कट कर लिया, ऊपर से भी हम इसे कट करेंगे। तो देखिए ये अलग कर लिया है। यहाँ पर भी हमने क्रॉस में पट्टी कट की है नेक पर लगाने के लिए। तो सिंगल ही हमें इसे लगा लेना है। यहाँ पे कॉर्नर निकालते हुए हम इसे लगाएंगे। तो देखिए हमने इसे स्टिच कर लिया। पूरे ही नेक पर हमें कट लगाना है और कॉर्नर पे भी कट लगाना है। एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से कर लेना है। मेरे को यहाँ पे थोड़ी सी पट्टी है जो वो एक्स्ट्रा लग रही है, तो मैं इसे थोड़ा सा कट कर रही हूँ। तो देखिए मैंने इसे कट कर लिया। साइड से इसे फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे। तो देखिए नेक को हमने स्टिच कर लिया है। यहाँ पर भी हमें स्टिच लगा लेना है, तो टक कर लेंगे हम इसे स्टिच से ही।
हमने इसे स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर बैक टक्स लगाना है। बैक टक्स की जो लेंथ है वो हम कम ही रखेंगे क्योंकि जो नेक है हमारा वो डीप है, तो मैंने यहाँ पर इसे थ्री इंच ही रखा है। दूसरे साइड भी थ्री इंच पर ही रखेंगे। नीचे की साइड पट्टी लगाएंगे जैसे कि फ्रंट में लगाई थी। तो नीचे की साइड पट्टी लगा ली है और अब शोल्डर को स्टिच कर लेना है। शोल्डर को स्टिच कर लिया। अब ये देखिए पट्टी है, इसको हमने प्लेट्स डाल ली है। इसे हमने स्लीव्स में लगाने के लिए फ्रिल ली है। टू इंच हमने इसको प्लेन छोड़ा है, बाकी साइड में फिर हमें प्लेट्स डालना स्टार्ट करना है। और जितना भी हमारा आर्म होल है फ्रंट और बैक का, उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर प्लेट्स डालनी है। तो देखिए प्लेट्स को डाल लिया है हमने। सेंटर पर रखते हुए इसे स्टिच करेंगे। दूसरे साइड से भी स्टिच कर लेना है। दूसरे फ्रिल भी इसी तरीके से लगाएंगे। सेंटर पर पिनअप करना है, साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। साइड का जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट करेंगे। फिटिंग लगानी है हमें यहाँ पे, तो यहाँ पर हमें पहले पैर का एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है। और अब हमें यहाँ पे फिटिंग लगानी है, तो सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करेंगे 8.5 इंच पर। यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और यहाँ पर हमें फिटिंग लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये डिज़ाइनर blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.